ही फ्रेंड्स वल्कम एंड वल्कम बेक टो माई चैनल मैं हूँ अनश्वी और अगर आप मेरी चैनल पर फॉर्स टाइम विजिट कर रहे हो तो मैं ब्योटी डिया और बहुत ही कुछ इंट्रस्टिंग वीडियो बना के लेकर आती हूँ तो अगर आपने मेरी चैनल को अब सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाजो में जो नोटिफिकेशन बटन है उस पे क्लिक कर दीजिए नया वीडियो जब्बे में अपलोड करो आपके पास सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आज है त तो आज मैं आपके लिए यह स्मोकी आई मेकप लूप टुटोरियल लेके आई हुए अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आता है तो जरूर से अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना तो चलिए देखते हमने इस लोग को कैसे क्रियेट किया हुआ तो सबसे पहले में यहाँ पे स्वीज ब्यूट्य का प्राइमर लेनी वाली हूँ क्योंकि जो मेरी ओपन पूर्ज है वो अच्छे से कवर हो जाए और फांडेशन को एक शाइन मिल जाए और उसके बाद में यहाँ पे पेक का अल्ट्रा फांडेशन लूँगी और उससे पहले अपनी आईस को कवर करूँगी ताकि हम जो उस पे आई शेडो लगाए ना उसका जो शेड है वो परफेक्ट लिया जाए क्योंकि आज हम ना ब्लेक और गोल्डन शेड करने वाले तो वह अच्छे से दिखना चाहिए इसके लिए हम लोग बेज रेडी कर रहे है उसके बाद में उस पे कॉमपेक्ट लगाने के बाद अच्छे से ब्लेक कलर के आई शेडो से ना कंप्लीटली मैं मेरी आई लीड कर दूंगी और ना अच्छCause लिए ना अच्छल्र अच्छ से ब्लेक कलर का जोकि यहां पर मैंने क्रिएट क्या हुआ है और यहां पर मैंने कोई अंभात ब्लेटर लगा है अपनी उंगलियों से और ब्लेन ब्रश की मज़त से अच्छे से ब्लेंड कर दिया है उसके बाद मैं अपने आई ब्रोज को फिल करूंगी थोड़ा सा डार करूंगी क्योंकि आई मेकप काफी ज्यादा डार्क है और मेरे पेस पे आप देख रहें बहुत सारे स्पोर्ट हो चुके है तो पिंक कलर का कंसीलर लेके न मैं सारे स्पोर्ट को कवर कर लोंगी उसके बाद उसको अच्छे से एकदम से स्किर में ब्लेंड कर लेंगे ताकि हमारा जो फांडेशन है न वो कंप्लीट बेज मतलब एक कलर का हमारे फेस पे लगे ने तो फिर पूरी जगा पर धबे धबे लगने वाला है उसके बाद मैं सेम पेक का अल्ट्रा एचुडी फांडेशन लेके ड पूरे फेस पे ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से अच्छे से टैप मोशन में कवर कर लूँगी ताकि हमारा जो मॉस्चुराइजर है वो स्किन में लॉक रहे उसके बाद मैं ब्रॉंज कलर लेके कांटोर करूंगी सेम आईशेडो पैलेट की मदद से कोई यहां पर मैं ब् इस ब्लश लेने वाले है जिसमें 6 शीड अवेलिबल है और यहां पर हम लोग सारे शीड को मर्च करके करेंगे ताकि काफी ज्यादा अच्छा ग्लोई एफेक्ट आए और इसमें थोड़ा साना हाइलाइटर भी है तो मतलब काफी ज्यादा अच्छा लुक आने वाला है उ पॉइंट्स वहां पर हमें हाइलाइटर को अच्छे से कवर कर लिया है उसके बाद मैं मश्करा मिस कर चुकी थी तो मैंने यहां पर मश्करा कर दिया है जो कि हमारे पास है फैरा रूची का और उसे चार से पांच कोट करेंगे और या तकल ना मुझे यह चीज बहुत पस क्योंकि मेरी आखे ऑल्रेडी चूटी है तो ड्रामेटिकल लुक देने के लिए मैंने यहां पर वाइट काजल किया हुए उसके बाद मैं फैरा रूची की नूड लिप्स्टिक करने वाली हूँ क्योंकि हमारा आई मेकप काफी ज्यादा हैवी है तो हमारी जो लिप्स्ट तो मेकप तो हो चुका है लेकिन इस पर यह कपड़े सूट नहीं हो रहा है तो देख लिया ना टूटोरियल आपने कैसा लगा आपको मुझे नीचे कमेंट करके जरूर से बताना और अगर ऐसे ही कुछ वीडियो इंट्रस्टिंग आपको देखने हो ना तो मेरी चैनल को म सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाजो में जो नोटिफिकेशन बटन या उस पर क्लिक कर दीजिए नीचे मेरे इंस्टाग्राम का लिख दिया हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो उसे भी जाके फॉलो कर दीजिए क्योंकि वहां पर मैं थोड़ा सा ज्यादा ए बाई बाई से युए और टेक केर